हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल ProcessDriven पर। आज जो मैं इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो इन्फॉर्मेशन है marriage certification से रिलेटेड। यहाँ पर हम जानेंगे कि marriage certification कैसे किया जा सकता है और आ, हम देखेंगे कि हमें कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस ना लगे, क्योंकि आ, ये एक कंपलसरी एक्ट के थ्रू गवर्न किया जाता है और यहाँ पर अगर हम उस कंपलसरी पीरियड के अंदर नहीं भरते हैं एप्लीकेशन तो एक पेनल्टी लगाई जा सकती है, जो कि एक्चुअली मैंने दी थी। तो मैं नहीं चाहता मेरे किसी भी व्यूअर्स को ये पेनल्टी देनी पड़े। तो आइए शुरू करते हैं। marriage certification के लिए आपको आ, सबसे पहले आ, जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो इन्फॉर्मेशन है कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। इम्पोर्टेंस के लिए 2014 के एक्ट के थ्रू इसको कंपलसरी कर दिया गया है और अगर आप इसको शादी के 60 दिनों के अंदर अगर करवा लेते हैं तो आपको जो नॉमिनल फ़ी है वही देनी पड़ेगी, नहीं तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। ऑनलाइन में ये पेनल्टी एक हज़ार रुपये है। एलिजिबिलिटी क्या है? एक जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उसका मैं डिस्क्रिप्शन मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन ओवरऑल लड़की की जो उम्र है वो 18 साल होनी चाहिए और एक लड़के की उम्र 21 साल होनी चाहिए। दो विटनेस होने चाहिए आपके हिंदू marriage act के अकॉर्डिंग। एक स्पेशल marriage एक्ट भी है, वहाँ पे तीन विटनेस लगते हैं। आ, या जैसे आ, इसमें लिखा हुआ है। तो दो तरीके हैं marriage को सर्टिफाई करने के, एक ऑनलाइन तरीका है, एक ऑफलाइन तरीका है। मैंने ऑनलाइन तरीका किया है, लेकिन आप लोग अगर चाहते हैं तो आप ऑफलाइन के थ्रू भी जा सकते हैं। जो ऑनलाइन में फ़ीस है वो दिल्ली के अंदर पाँच सौ रुपये है और ऑफलाइन में हिंदू marriage एक्ट में hundred and special marriage act में वन फिफ्टी। यहाँ पे मैंने लिंक दे रखा है, आप इन लिंक्स का यूज़ कर सकते हैं और डायरेक्टली वहाँ लाइक ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं। अपना अकाउंट आपको बनाना पड़ेगा उस उससे पहले। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से अकाउंट बनाया जाता है और किस तरीके से प्रोसेस किया जाता है। आ, उससे पहले कुछ की डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ब्राइड की तरफ से और ग्रूम की तरफ से आपको आपके पास होने चाहिए। फ़ोटो आईडी प्रूफ्स में इनमें से कोई भी आपके पास होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपके पास होने चाहिए, यहाँ पे दे रखा है Aadhaar card, date of birth certificate, driving licence, hospital report, anything आ, इनके अंदर से। एड्रेस प्रूफ में भी ये सारी चीज़ें लगेंगी। जो मेन चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको एक एफिडेविट बनाना पड़ेगा कि आपकी शादी हुई है। मैं उसको आपको फॉर्मेट में आपको बता दूंगा कैसा है। इनविटेशन कार्ड आपको लगेगा और marriage की फ़ोटोज़ आपको लगेंगी। तो ये तीन चीज़ें अलग से आपको और एक्वायर करनी पड़ेगी। और इनविटेशन कार्ड के अंदर जो डेट है वही डेट आपको marriage of सोलेमनाइज डे रखनी पड़ेगी। अम, उसके बाद आपके जो विटनेस हैं, विटनेस के लिए भी आ, ये आइडेंटिटी प्रूफ मान्य होंगे। परमानेंट एड्रेस प्रूफ भी उनको दिखाना पड़ेगा और उनकी दो फ़ोटोज़ भी लगेंगी। तो आप उनको भी तैयार रखिएगा इन डॉक्यूमेंट्स के साथ। एक ऑफलाइन तरीका भी है। ऑफलाइन तरीके के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना पड़ेगा या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप को Application form डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको एप्लीकेशन अपने सब डिविजनल मजिस्ट्रेट को सबमिट करना पड़ेगा। आ, कुछ टाइम जब आप सबमिट कर देंगे, सबमिट करने के बाद वो एक टाइम आपको देंगे जहाँ पे आपको विटनेस के साथ और आप मतलब आपको एज अ कपल अपीयर होना पड़ेगा। आप वो सारी डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे और सबमिट करने के बाद अगर उनको सब कुछ ठीक लगता है, तीस दिनों बाद आपकी marriage रजिस्टर हो जाएगी और वहाँ से जाके आप अपना Application form ले, सॉरी Application form नहीं, आप अपना marriage certification ले सकते हैं। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। उसके लिए ये स्टेप्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और हेल्पलाइन नंबर भी है इसके लिए, आप इनको कॉल कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस है e district grievance at the rate Gmail dot com, आप वहाँ पे भी इनको लिख सकते हैं। आ, ये जो आ, मैं आपको एक बार प्रोसेस दिखा देता हूँ, प्रोसेस किस तरीके से होता है। तो let's go to the web. यहाँ पे हम E-district सर्च करेंगे, E-district की साइट पे जाते हैं। यहाँ पे देखते हैं क्या-क्या है। यहाँ पे आपको मेन पेज पे ही रजिस्ट्रेशन ऑफ marriage मिल जाएगा, आप इसको क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर आपके पास यूज़र आईडी एंड पासवर्ड नहीं है तो आपको अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा। आप अपने आप को रजिस्टर कीजिए। यहाँ पे आप आधार कार्ड चुन सकते हैं। आधार कार्ड यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप वोटर आईडी से भी आ, आ, ये बना सकते हैं। तो आपको एंटर करना पड़ेगा यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर, उसके बाद डालना पड़ेगा ये जो पासवर्ड है यहाँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे आपको कुछ आ, को रजिस्ट्रेशन की डिटेल मिलेगी। रजिस्ट्रेशन की डिटेल जैसे ही आपको मिलेगी, आपके पास आ, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको एक एक्सेस कोड डालना पड़ेगा और पासवर्ड डालना पड़ेगा। या ये आपके जो आधार कार्ड से या आपका नंबर लिंक होगा उसके ऊपर आपको ये दोनों चीज़ें आ जाएंगी। आप जैसे ही डालेंगे और उसके बाद पासकोड, ये सिक्योरिटी की डालने के बाद आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के बाद इस तरीके से एक फॉर्म आपका ओपन हो जाएगा जिसको आपको भरना पड़ेगा। जो आपके आधार कार्ड में डिटेल्स है वही डिटेल्स आप लोग फिल कीजिएगा। मेरा आ, बन चुका था ऑलरेडी marriage certificate, इसलिए जब मैंने इसको वापस करने की कोशिश करी तो मुझे सर्विसेज में दिखाया गया कि मैं ऑलरेडी उस सर्विस को अवेल कर चुका हूँ, इसलिए मुझे अपनी वाइफ के आ, नाम का अकाउंट बनाना पड़ा। आ, यहाँ पे जब आप सब कुछ फिल कर देंगे, फिल करने के बाद आप कंटिन्यू टू रजिस्टर करेंगे। तो कंटिन्यू टू रजिस्टर करते ही आपके पास ये डिटेल्स आ जाएंगी और डिटेल्स आने के बाद में जैसे ही आप इसको रजिस्टर करते हैं ये सारी इन्फॉर्मे ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और इन्फॉर्मेशन के साथ साथ आपके ईमेल एड्रेस पे आपका आ, ये यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल पे आ जाएगा। जैसे ही आपके पास ये ईमेल एड्रेस और सॉरी आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आ जाए, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वापस साइट पे जाना पड़ेगा। साइट के ऊपर ये लॉगिन का बटन है, ये स्टार्टिंग में भी आपको मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ होम पेज पे जा सकते हैं और रजिस्टर्ड यूज़र्स लॉगिन में जा सकते हैं। यूज़र आईडी आपको डालनी पड़ेगी, मैं अभी डाल देता हूँ, बाद में मैं इसको मास्क कर दूँगा। तो ये है वन, ओके, इसके बाद पासवर्ड कैपिटल में होगा जब आपके मोबाइल पे आएगा। ओके, सिक्योरिटी की आपको डालना पड़ेगा और लॉगिन करना पड़ेगा। शायद मेरा पासवर्ड गलत हो गया है, मैं एक बार दोबारा कोशिश करता हूँ। नहीं, एक्चुअली आईडी गलत हो गई है।
पासवर्ड डाल देता हूँ। दोबारा से डालना पड़ेगा सिक्योरिटी की। ओके, सो यहाँ पे आपको अपनी डिटेल दिख जाएगी। आ, इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ। जैसे ही आपको ये अपनी डिटेल दिख जाएगी, मैं इसको बाद में मास्क कर दूंगा। आ, आपको यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज में जाना पड़ेगा, अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक करना पड़ेगा और ढूंढना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन ऑफ marriage कहाँ है। हो सकता है आपको ऑलरेडी दिख गया हो रजिस्ट्रेशन ऑफ marriage. ठीक है, ये रहा 14 नंबर पे। आपको इसे अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करते ही एक फॉर्म आपके लिए खुल जाएगा जहाँ पे आपको डेट ऑफ सोलमनाइज marriage, मतलब जिस दिन आपकी शादी हुई है वो डालना पड़ेगा। एड्रेस डालना पड़ेगा जो इनविटेशन लेटर पे भी लिखा होगा। इनविटेशन लेटर मीन्स आपका जो marriage का इनविटेशन कार्ड है उसके ऊपर जो एड्रेस लिखा हो आपकी शादी का, वही आप यहाँ पे लिखेंगे। कंट्री नेम ऑफ marriage यहाँ डालना पड़ेगा, लोकेलिटी आपको डालनी पड़ेगी, ये पूरे डिटेल्स आपको फिल करने पड़ेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था पहले कि आपको ग्रूम की साइड से और ब्राइड की साइड से आ, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको यहाँ पे डाल के फिल करना पड़ेगा। एड्रेस डालना पड़ेगा, हाउस नंबर, ये सारी मतलब मीन्स बिफोर marriage और आफ्टर marriage दोनों इन्फॉर्मेशन आपको खासकर ब्राइड की साइड से आपको ये इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी। मोबाइल नंबर वगैरह सब कुछ डालने के बाद आप इसको कंटिन्यू कीजिए। कंटिन्यू करने के बाद आपका एक सेक्शन ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो रहे हैं तो आप ट्राई कीजिए कि आप जितना छोटा उन डॉक्यूमेंट्स का फॉर्मेट रख सकते हैं उतना छोटा फॉर्मेट रखिए। और साथ में कभी आ, कुछ कुछ रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट के आ, आ, साथ में रिलेटेड है, लाइक उनको एक पर्टिकुलर फॉर्मेट चाहिए, वो फॉर्मेट में आप उसको आ, कर सकते हैं। उसके बाद आ, जो मेन चीज़ें हैं लाइक फ़ोटो, फ़ोटो का बैकग्राउंड वाइट कलर का होना चाहिए, तभी वो आ, आपकी marriage की फ़ोटोज़ को एक्सेप्ट करेंगे। आ, उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि एफिडेविट कैसा बनाना है, क्योंकि वो एक मेन कंसर्न रहता है। अम, ये आप मुझे आ, या तो एफिडेविट कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। एक एक सेकेंड आप मुझे दीजिए। जी, मुझे मिल गया है। ये कुछ इस तरीके का एफिडेविट आपको दिखेगा जहाँ पे आ, आप इसको देख सकते हैं। एग्जैक्टली आप ऐसा ही एफिडेविट बनवा आ, बनवा लीजिएगा। और आ, ये एफिडेविट आप उधर सबमिट कीजिए। आपको एक अपने लिए बनवाना पड़ेगा और एक आपको एफिडेविट अपनी वाइफ के लिए बनाना पड़ेगा। आ, तो इस तरीके से एफिडेविट आप बना बना सकते हैं। और साथ में जब आपका आ, जब आप अपना फॉर्म फिल कर लेंगे तो आपको इस तरीके का एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट मिलेगा। आ, जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने भी आ, लेट भरा था तो मुझे भी वन थाउजेंड रुपीज़ की पेनल्टी देनी पड़ी थी। मैं नहीं चाहता कि आपको पेनल्टी देनी पड़े, तो आप आ, एक टाइम रहते हुए आ, इसको करवा लीजिए। आ, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आ, जैसे मैंने क्या किया था, मैंने ऑनलाइन नहीं भरा था, मैं एसडीएम कोर्ट जाके आ, पैसा भर के आया था, क्योंकि नॉर्मली आप जब भी एसडीएम कोर्ट जाते हैं आपका काम एक ही दिन में नहीं होता है, तो आपको बार बार चक्कर ना काटना पड़े तो आप पहले फ़ोन कर सकते हैं। एसडीएम साहब को मैंने फ़ोन किया था, मैंने उनको फ़ोन करके पूछ लिया था कि आज मैं आज डॉक्यूमेंट सबमिशन हो रहा है तो मैं आता हूँ। तो मैंने डॉक्यूमेंट सबमिशन वहाँ जाके किया। उसके बाद कुछ दिन बाद जब डॉक्यूमेंट सबमिशन के बाद उन्होंने मुझे एक डेट दी जिस दिन हम आ सकते हैं, उस दिन हम लोग, मैं, मेरी वाइफ और दो विटनेस हम लोग गए और वहाँ पे हम लोगों ने एसडीएम के सामने हम लोग पेश हुए और उन्होंने डेट ऑफ marriage पूछी, डेट ऑफ बर्थ पूछी, कुछ दो चार सवाल और पूछे। सेम चीज़ उन्होंने विटनेस से पूछी कि क्या रिलेशन है आपका, क्या आप वहाँ पे मौजूद थे या नहीं। वो सारी इन्फॉर्मेशन के बाद एसडीएम आपके marriage certificate पे सिग्नेचर कर देते हैं। और जो marriage certification दिखता है वो कुछ आ, आपको, अगर आपने ऑनलाइन सब कुछ किया है तो आपको आ, जो आपका ये अकाउंट था वहीं पे आप आ, उसको सबमिट, मतलब आ, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ वो कौन सा सेक्शन होता है। कुछ इस तरीके का आपको marriage certification दिखेगा जहाँ पे आपका नाम होगा, आपकी वाइफ का नाम होगा और नीचे जो भी विटनेस वहाँ पे मौजूद थे उनका नाम होगा और आपके सिग्नेचर होंगे। यहाँ पे आप सिग्नेचर इसलिए देख पा रहे हैं क्योंकि ये एक ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन फॉर्म है। एक्चुअल में आ, जो मेरा Certificate था उस पर हम लोगों ने जो सिग्नेचर किए थे वो ऑनलाइन फॉर्म में ऑटोमेटिकली आ रहे हैं। ये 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 सिग्नेचर एसडीएम आपके सामने करा लेते हैं।
तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको ये डाउनलोड कहाँ से करना है। आपको वापस इधर आना पड़ेगा और ये प्रिंट सेक्शन में सर्टिफिकेट्स में आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको अपना certification जो नंबर आपको दिख रहा था अभी आ, वो डालना पड़ेगा, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी पड़ेगी, सबमिट करना पड़ेगा। आपको एक कॉलम दिख जाएगा जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद मैं एक और इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अगर हम होम पे चलें और आप आ, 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 इसको ई-डिस्ट्रिक्ट की साइट में खोल लेता हूँ दोबारा से। हाँ, यहाँ पे आप जाके डायरेक्टली फॉर्म, सॉरी अगर शायद ऐसा हो रहा है कि वापस मैं उसको फ़ोन खोल रहा हूँ तो वही ओपन हो रहा है, इसलिए मैं इसको यहाँ खोल लेता हूँ। E-district की साइट पे हम लोग जाते हैं। यहाँ पे आ, एक ऑप्शन है डाउनलोड का, आप एप्लीकेशन फॉर्म्स में जा सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म्स में जाने के बाद रजिस्ट्रेशन ऑफ marriage का फॉर्म आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यही एप्लीकेशन का फॉर्म आपको भर के, कम्प्लीटली भरने के बाद आपको सबमिट करना पड़ेगा। ऑनलाइन भी अगर आपने सबमिट किया है तो भी आपको ऑफलाइन इसको भर के वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। मैंने तो ऐसे ही किया था। तो आ, आप भी इसको पहले से ही तैयार करके लेके जा सकते हैं जब आप एसडीएम के सामने पेश हो रहे हो। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। And I would like to request you if you can support me by clicking that uh, subscribe button, it will gonna help me. तो आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और मेरी हेल्प कीजिए आगे बढ़ने में। मैं ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेता आऊँगा। Thank you so much, enjoy.